हेलो डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में बच्चों हम डिग्रीज ऑफ Adjectives पढ़ेंगे कि जो Adjectives होते हैं, डिस्क्राइबिंग वर्ड्स होते हैं, उनको हम किस तरह से अलग-अलग जगह पर उनकी डिग्रीज यूज़ करते हैं। तो जैसे यहाँ पर एग्जाम्पल है, Kavita is a fat girl, तो यहाँ पर फैट एडजेक्टिव है। Kavita is fatter than Pooja, तो यहाँ पर फैटर एडजेक्टिव है। And Kavita is the fattest of all the girls, तो यहाँ पर फैटेस्ट एडजेक्टिव है। एक ही एडजेक्टिव है लेकिन हमने उसको अलग-अलग स्पेलिंग्स में यूज़ किया है। जब हम कंपेयर करते हैं किसी एडजेक्टिव को तो हम उसको, अ, यहाँ पर उसको हम फिर डिग्री बोलते हैं, डिग्री ऑफ एडजेक्टिव। तो पहले सेंटेंस में हमें बताया गया है जो फैट वर्ड यूज़ हुआ है उसे हम पॉजिटिव डिग्री बोलते हैं, इसका मतलब है कि कविता मोटी लड़की है। दूसरे एग्जाम्पल में यहाँ पर फैटर जो वर्ड यूज़ हुआ है, इससे हमें पता चलता है कि जब दो लोगों में तुलना की जाती है, जैसे कविता और पूजा में तुलना की जा रही है, कंपैरिजन किया जा रहा है कि कौन ज़्यादा मोटा है, तो हम ये ई आर लगाकर ज़्यादातर ये कंपैरिजन में यूज़ करते हैं, इसे हम कंपैरेटिव डिग्री बोलते हैं। इसके बाद तीसरा एग्जाम्पल जैसे फैटेस्ट है, फैटेस्ट मतलब यहाँ पर भी कंपैरिजन किया गया है लेकिन यहाँ पर दो से ज़्यादा लोगों में कंपैरिजन किया जाता है और एक सिंगल नाउन को हमें बताया जाता है कि जो ये सबसे ज़्यादा है, तो इसको हम सुपरलेटिव डिग्री बोलते हैं। तो इस तरह से ये डिग्रीज होती हैं एडजेक्टिव की। ज़्यादातर जो डिग्रीज होती हैं एडजेक्टिव की उनमें पॉजिटिव डिग्री, कंपैरेटिव डिग्री और सुपरलेटिव डिग्री, तीन डिग्रीज होती हैं। कंपैरेटिव डिग्री को हम जब हमें दो नाउन या प्रोनाउन में कंपेयर करना होता है, तुलना करनी होती है, तब यूज़ करते हैं। पॉजिटिव डिग्री को हम किसी नाउन या प्रोनाउन की क्वालिटी बताने के लिए यूज़ करते हैं जो दूसरों में नहीं होती है। और सुपरलेटिव डिग्री को हम जब यूज़ करते हैं जब हमारे पास दो या दो से ज़्यादा, अ, प्रोनाउन होते हैं, नाउन या प्रोनाउन होते हैं, उनमें से हमें बेस्ट बताना होता है। तो इस तरह से कंपैरेटिव और सुपरलेटिव डिग्री बनाने के बहुत सारे तरीके होते हैं जिनके बारे में अब हम पढ़ेंगे। तो पॉजिटिव डिग्री से हम कंपैरेटिव और सुपरलेटिव डिग्री बनाते हैं किसी भी एडजेक्टिव की। तो कंपैरेटिव डिग्री बनाने के लिए हम ज़्यादातर ई आर ऐड करते हैं और सुपरलेटिव डिग्री बनाने के लिए ई एस टी ऐड करते हैं। तो जैसे लॉन्ग है तो लॉन्गर और लॉन्गेस्ट, हाई है तो हायर और हाईएस्ट, इस तरह से। दूसरा तरीका होता है हम सिर्फ आर या एस टी ऐड करते हैं पॉजिटिव डिग्री में, जैसे कि नाइस है तो नाइसर, are जोड़ दिया और एस टी जोड़ दिया। तीसरा तरीका होता है अगर हमारे एडजेक्टिव में वाई है लास्ट में तो हम उसको आई में चेंज कर देते हैं और, अ, कंपैरेटिव के लिए ई आर और सुपरलेटिव के लिए ई एस टी हम ऐड कर देते हैं। जैसे कि हैवी, तो हैवियर में वाई हटके आई ई आर ऐड हो गया और हैवीएस्ट में वाई हटके आई ई एस टी ऐड हो गया। इसके बाद कुछ दूसरा तरीका होता है कि हम कॉन्सोनेंट को डबल कर देते हैं और ई आर और ई एस टी ऐड कर देते हैं। जैसे थिन है तो थिन में जो एन है कॉन्सोनेंट, लास्ट कॉन्सोनेंट है, उसको हम थिनर डबल कर दिया, डबल एन लिख दिया और ई आर ऐड कर दिया कंपैरेटिव के लिए और ई एस टी ऐड कर दिया सुपरलेटिव डिग्री के लिए। इसी तरह से नेक्स्ट तरीका होता है जिसमें कि हम मोर और मोस्ट ऐड कर देते हैं। कंपैरेटिव डिग्री के लिए मोर और सुपरलेटिव के लिए मोस्ट। जैसे कि केयरफुल हमारी पॉजिटिव डिग्री है तो more careful and most careful, तो ये कंपैरेटिव डिग्री और सुपरलेटिव डिग्री हो गया। तो कुछ वर्ड्स इस तरह से हम कन्वर्ट करते हैं। इसके बाद तरीका होता है जिसमें कि हम कुछ अलग तरीके से उसको चेंज करते हैं, जैसे कि ओल्ड है तो ओल्डर या एल्डर भी हम लिख सकते हैं और ओल्डेस्ट। मैनी को मोर और मोस्ट, लिटिल को लेस और लीस्ट। तो इसमें ज़्यादातर अलग ही अलग तरीके से हम उनकी स्पेलिंग्स चेंज करते हैं। तो अब हम इसको कुछ एक्सरसाइज की हेल्प से समझते हैं। यहाँ पर हमें कुछ कुछ डिग्रीज दी हुई हैं, हमें उनकी बाकी के फिल इन the blanks को कंप्लीट करना है। तो बैड वर्स वर्स्ट होता है, बैड का कंपैरेटिव वर्स और सुपरलेटिव वेस्ट होता है। जैसे गुड का बेटर और बेस्ट होता है। इस तरह से हम बाकी के आ, उनको भी चेंज कर सकते हैं वर्ड्स को। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन में बच्चों हमें करेक्ट डिग्री लिखनी है। तो Jaipur is the large city, यहाँ पर हम पॉजिटिव डिग्री यूज़ करेंगे क्योंकि यहाँ पर कोई कंपैरिजन नहीं है। तो this is a comfortable room, तो यहाँ पर हम एज it is use करेंगे। Our teacher will teach an dash lesson in the class tomorrow, तो यहाँ पर भी हम एज it is use करेंगे। इस तरह से हम अब एक हम ये वाला कंपैरिजन वाला एग्जाम्पल देखते हैं। मोहित फाइंड्स मैथ्स ईजियर, तो यहाँ पर हम क्या वर्ड यूज़ करेंगे, ईजियर, ईजियर देन इंग्लिश, क्योंकि यहाँ पर दो चीज़ों में तुलना की गई इसलिए हम कंपैरेटिव डिग्री यूज़ करेंगे। अगले क्वेश्चन में बच्चों हमें करेक्ट डिग्री लिखनी है। तो our school is the dash in the city, तो is the the best, good better best, यहाँ पर सुपरलेटिव डिग्री लिखेंगे। तो Priya is a good friend of mine. इस तरह से हम सेंटेंस में एडजेक्टिव्स की डिग्री यूज़ करते हैं। इसके बाद बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें एडजेक्टिव्स को अंडरलाइन करना है और हमें बताना है कि ये पॉजिटिव, कंपैरेटिव या सुपरलेटिव में से कौन सी डिग्री है। तो फर्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। तो the women has seen happier days, तो हैप्पियर जो है वो कंपैरेटिव डिग्री है। Many people are scared of mouse, Dogs are more intelligent, तो मोर इंटेलिजेंट क्या हो गया, ये भी कंपैरेटिव डिग्री हो गई। स्केर्ड जो है ये पॉजिटिव डिग्री है। बेस्ट सुपरलेटिव डिग्री है और फ्रॉम my house farther, तो ये कंपैरेटिव डिग्री हो गई। इस तरह से बच्चों हम सेंटेंस में एडजेक्टिव को पढ़कर उनकी डिग्री को डिफाइन कर सकते हैं, पहचान सकते हैं। तो I hope आपको एडजेक्टिव की डिग्रीज के बारे में समझ में आया होगा। Thank you.